नमस्कार दोस्तों, कैसे हैं आप? उम्मीद करता हूं कि आप अच्छे होंगे, स्वस्थ होंगे और मस्त होंगे अपनी जिंदगी में। तो पहला सुख निरोगी काया। तो आइए आज मैं फिर आपके सामने जड़ी बूटी के साथ हाजिर हुआ हूं। तो आप इस जड़ी बूटी को अच्छी तरीके से पहचान लें और मैं आपको इस जड़ी बूटी के बारे में सब कुछ बताऊंगा। ये पेड़ आपके लिए कितना ही महत्वपूर्ण है और बहुत ही अच्छा है। तो इसका फायदा क्या है और इसमें कौन-कौन से मर्ज दूर होते हैं और इसका इस्तेमाल कैसे करना है और परहेज कैसे करना है, तो ये सारी जानकारी मैं आपको दूंगा। तो अगर आपको किसी भाई बहन को आपके जान पहचान में किसी को टीबी हो, हृदय रोग हो, अगर हृदय रोग है तो उसको खांसी जरूर आएगी। तो खांसी आ रही हो, हृदय रोग हो, त्वचा रोग हो, जिसके कट जाता है, ऐसे कट जाते हैं कई जगह पे और त्वचा रोग हो जाते हैं, खाज खुजली इस तरीके से हो जाता है, तो त्वचा रोग हो या पिंपल हो, चेहरे में पिंपल आ गए हो, या पेट संबंधी कोई भी कमी हो, लीवर की भी कोई कमी हो, खाना हजम ना हो रहा हो और गैस बन रही हो, तो इस तरीके के मर्ज को खत्म करने के लिए इस जड़ी बूटी में पावर है। तो आप अंत तक बने रहें, वीडियो में अंत तक बने रहें, मैं आपको पूरी जानकारी दूंगा। और मैंने आपको अभी मर्ज बताया और अभी आपको इसका नाम बताऊंगा कि आप इसका पेड़ का नाम क्या है। बस आप पहचान लीजिए, अच्छी तरीके से पेड़ को पहचान लीजिए और अंत तक वीडियो के बने रहिए। आप देखते रहिए वीडियो और हम आपको पूरी जानकारी देंगे इसके बारे में कि ये आपको कैसे फायदा देगा, ये पेड़ आपको फायदा कैसे देगा। इस पेड़ का नाम है अमलतास। इस पेड़ का नाम आप पहचान लीजिए अच्छी तरीके से, आपके सामने चल रहा है स्क्रीन में मोबाइल के। तो ये अमलतास का पेड़ है, व्याधिघात कहते हैं इसको संस्कृत में, इसको संस्कृत में व्याधिघात कहते हैं, मराठी में बहावा कहते हैं इसको, गुजराती में गर्माष्टो, गुजराती में गर्माष्टो कहते हैं, सुनालू कहते हैं बंगाली में इसको, बंगला भाषा में इसको जो है सुनालू कहते हैं। तो इस प्रकार से इसके नाम हैं। आपको मैंने इसके नाम बता दिए और ये कौन-कौन सी बीमारी में काम करता है ये। तो इसकी क्या होती हैं, ये जो फलियां हैं आप देख रहे हैं, इसकी जो फलियां हैं, तो फलियों के बीच में, फलियों के बीच में इसका गूदा निकलता है। तो इसके गूदे का, दूसरा पेड़ की छाल का, पेड़ की छाल का पाउडर और इसके जो आप देख रहे हैं लंबी फली है, तो फली के बीच में गूदा निकलता है। तो इस गूदे का प्रयोग किया जाता है। तो गूदे को आप काढ़ा बना करके इस्तेमाल कर सकते हैं और काढ़ा बना करके छाल का पाउडर बना सकते हैं, तो आप इसका इस्तेमाल कर सकते हैं। आप काढ़ा बना करके आप इसमें जो है शहद भी मिला सकते हैं, आप मिश्री भी मिला सकते हैं, धागे वाली मिश्री। हाँ, ध्यान रखिएगा, अगर किसी भाई बहन को शुगर हो तो शुगर वाले कृपया इसमें मिश्री ना मिलाएं और ना ही इसमें शहद मिलाएं, क्योंकि शुगर वालों के लिए ये मीठी चीज मना होती है, तो इस चीज का इस्तेमाल नहीं करना है। बाकी सभी हमारे भाई बहन इस्तेमाल कर सकते हैं। अगर कोई भी पेट का मर्ज हो, किसी भी प्रकार का मर्ज हो, तो आप इसका काढ़ा बना करके पीजिए, इसके गूदा निकाल लीजिए। इसमें गूदे निकलते हैं, जैसे वो छोटा सा सिक्का होता है तो उस सिक्के के बराबर का निकलता है, तो आप 10 12 15 निकाल लीजिए और उसको पानी में डाल दीजिए और इसके बाद काढ़ा बना लीजिए और काढ़ा बना करके पीजिए। फिर देखिए स्वादिष्ट भी है, मीठा है, मीठा लगता है और बहुत बढ़िया है। आपको पेट के अंदर कोई भी मर्ज हो आप पी पी लीजिए। आपके पास अगर पशु है, जानवर है, अगर जानवर को भी अगर इसको पेट की कोई भी दिक्कत समझ में आती है, आप जानवर को भी पिला सकते हैं। ये बहुत बाढ़ रामबाण औषधि है और हमारे जो है पुरखे इसको इस्तेमाल करते चले आए हैं। हम लोग आज आपको चिल्ला चिल्ला करके बोलते हैं, आयुर्वेदिक जड़ी बूटियों के बारे में प्रचार करते हैं, पर आजकल लोग अंग्रेजी दवाइयों की तरफ भागते हैं। पहले कहाँ थी अंग्रेजी दवाइयां? हमारे पूर्वज इन्हीं जंगली पेड़ों से, पौधों से जड़ियों को खोज करके इस्तेमाल करते थे और तंदुरुस्त हो जाते थे, स्वस्थ हो जाते थे, आज से ज्यादा स्वस्थ रहते थे। आपने सुना होगा अपने दाई, नाना, बाबा, दादी कि हमारे जो है बाबा लोग कितने लंबाइयां होती थी, कितने लंबे होते थे, कितने ताकतवर होते थे। आज हम लोग कोई ना कोई भाई बहन किसी ना किसी मर्ज से पीड़ित है, तो ऐसा नहीं, आप अमलतास के आप काढ़ा बना करके पिए, अमलतास की छाल का जो है पाउडर बना करके लें, आप देखेंगे कि आपके ऑटोमेटिक आपके हाथ में कट फट रहा है, कहीं भी कट फट रहा है, आपके चेहरे में निखार, पिंपल, ये सब खत्म हो जाएगा। आप इसका इस्तेमाल करिए। साथ में आप परहेज करिए। परहेज ये करिए कि आप ताजा भोजन करें, बासी भोजन ना करें, ताजे फल खाएं, ताजा घर का बना हुआ भोजन करें, बासी भोजन नहीं, बहुत तेल मसाले वाला भी नहीं। आप चना है, मूंग है और गेहूं है, इनको अंकुरित कर लीजिए, आप इनको खाइए, फिर देखिए आपको ऑटोमेटिक ही ये गैस बनना कहां से शुरू हो गया, गैस बनना बंद हो जाएगा, कभी आपके गैस नहीं बनेगी। गैस के लिए रो रहे हैं तो इस तरीके से आप इसका इस्तेमाल करें, आपको स्वस्थ लाभ मिलेगा और बहुत बढ़िया। और ऐसी ही वीडियो देखने के लिए आप भूरावैद को सब्सक्राइब कर लीजिए नए भाई बहन अगर, और बेल आइकन ऑन कर लें, जिससे कि ऐसी जड़ी बूटी देखने के लिए सबसे पहले आप लोगों को देखने के लिए मिलता रहेगा। जब तक के लिए सभी भाई बहनों को नमस्कार, जय हिंद, वंदे मातरम।